अब अब एक ऐसी राशी की बात करेंगे जिनको जो है expensive gift काफी पसंद होते हैं मकर राशी मकर राशी के लोग इनको जो है सबसे ज़्यादा महंगे gift और उपार कौन देना चाहता है इसके बारे मैं बात करते हैं तो बेसीकली जो मकर राशी के लोग होते हैं उनको मतलब एक तरीके से उनको जो gift पसंद होंगे वो होंगे एकदम चमकते हुए shining gift होने चाहिए ठीक है जैसे हाथ से बने हुए chess हो गए chess के जो set आते हैं वो बहुत ज़्यादा expensive आते हैं कोई leather के equipment हो गए ठीक है यह इस तरह क जो gift है कोई जो है organizer हो गया steel के जो है steel के steel के बने हुए कुछ और सामान हो गए और कोई चानी के बने हुए बरतन हो गए है ना उनमे sparkle और जो होना एक चमक होना जरूरी है अब यहाँ पर क्या है कि एक luxurious life जो जीते हैं Capricorn वाले और यह एक तरीके से मकर राशी वाले हैं उन को यह मान के चलनी जीए कि काफी सारी जनता इनकी तरफ इसलिए भी attracted होती है क्योंकि यह दिखने में सुन्दर होते हैं और gifts का हमबार लग जाता है है ना gift ही gift है और basically जो और जो चीज़े हैं देखेंगे कि यहाँ पर तो यहाँ पर watches का अच्छा खासा game अच्छा खासा इ पास कोई भी substandard सामान नहीं मिलेगा जना जितना भी सामान होगा वो सबका सब branded होगा यह एक बढ़िया एक इनके बारे में अब इनको देखो भई इनकी समझ से जो इनके gift हैं वो कौन इनको देगा करकराशी वाले प्रेम वाश करकराशी वाले यानि कि जिनके नाम HRD से होते हैं वो इनके लिए बहुत ही महगे gift भी लेकर के आ जाएंगे जिनकी material value और जिनकी money की value भहत ज़ादा होगी और इनके लिए जो अब हम बात करेंगे कि जो सबसे महगे gift हैं वो आपको कौन देगा तो जो सबसे जो महेंगे गिफ्ट हैं वो आपको देंगे आपके ये नाम इनके नाम V, L, J और H से J और K, H से शुरू होते हैं ये जो है आपके लिए बहुत ही महेंगे गिफ्ट लेकर क्याएंगे और इनका जो गिफ्टिंग का जो हिसाब किताब है वो ये कि कई बार तो ये एक महीने की आदी सेलरी आपके गिफ्ट में लगा दी ठीक है सिर्फ आपको खुश करने के लिए लेकिन मकर राशी के लोग बड़ी जल्दी खुश नहीं होते है ना वो बड़ी जल्दी इंप्रेश भी नहीं होते बड़ी जल्दी खुश नहीं होते उनके सामने लंबी कतार होती है इंप्रेश करने वालों की और मकर राशी वाले अपनी तरफ से किसी को इंप्रेश करने कोशिश नहीं करते उनको कोई जरूरत भी नहीं है तो यहाँ पर यह जो है आपके लिए इस परकार के गिफ्ट मिलेंगे आपके पास अल्रड़ी बहुत शांदार तरह के गिफ्ट होंगे अल्रड़ी आपको जो है बड़े पर आपके लिए बड़िया गिफ्ट का अंतिजाम होता है और आप भी दोस्तों के दोस्त हैं अच्छी संगत आपको पसंद है तो अपना ख्याल रखे अगर कोई महाँगा गिप्ट किसी एक्सपेक्टेशन के साथ आ रहा हो तो उसको पर आप सोच विचार भी कर सकते हैं कि भी उसको लेना है या फिर नहीं लेना है थैंक य। थैंक य। वरी मुच पर वाचिंग और ब्लस्यू